बहुत बहुत निवाद देतक्ष मोद्या एक गंभीर विशा है जो भारती अंता पाटी के चाल, चरित्रो और चेहरे को उजागर करने वाला है बहुत मजबूर होके बहुत आथ होके ये अरिस्ताव सदन के बडल पटखना पड़ा मुझे मुझे रखता है कि इस सदन में फस्ति हरे एक व्यक्ति को इस घटना दूशित मानसिक्ता के साथ जो इकरत किया गया है उसकी उस दुर घटना का अभास होगा ग्यान होगा कि केंद्र की सरकार ने दिल्ली सरकार को चिट्टी भेज़ कर मेरे हाथ में उचिट्टी है दक्षिम हो दिल्ली के तिरपन मंदिरों को तोड़ने की ये अनुमती चाहिए आप देखिए सत्ता का नशा जब सर चड़कर बोलता है तो आवाजें कैसी निकलती है कि केंद्र की सरकार भगवान श्रीडाम के भगवान श्रीकृष्ण के हनुमान जी के शंकर भगवान के दुर्गा माता के साई बाबा के एक दो नहीं बलकि कुल तिरपन मंदिर तोड़ने के लिए चिट्थे लिखिए जब यह मामला मेरे संग्यान में आया मुझे अपने एक परचीत हैं लंडन में रहते हैं उनकी एक बाचीत याद आई उनका एक वीडियो आया मेरे पास जिसमें उनके कनाडा के मित्र ने अधक्षम हो दिया उनसे कहा कि तुम हिंदू हो तो मेरे मित्र ने मेरे परचीत ने कहा कि जहां मैं हिंदू हूँ तो कनेडा वाला जो मित्र था उसने कुछा कि क्या तुम्हें हिंदू होने पे गर्व है तो उसने का हाँ बिल्कुल मुझे हिंदू होने पे गर्व है गनाड़ा के स्मित्र ने पूछा की तुम भार्द माता की जाए क्या सकते मुझा था रांगी क्या सकते हूंभ लारी एक बार तो उसने कहा कि फिर तो तुम्हें निश्चे ही भारती हैंता पार्टी की सरस्ता ग्राण कर लेनी चाहिए क्योंकि तुम हिंदू हो यहां मेरे मेरा जो परचित व्यक्ति था वह ऐसा हमात हुआ और उसने कहा कि मुझे मैं प्राउड हिंदू हूँ मैं सनातनी हूँ मैं सुबह शाम पूजा पार्ट करता हूँ इसका मतलब यह कैसे हो गया कि मुझे भारती हैंता पार्टी का सरस्ते होना चाहिए और फिर उसने एक लंबी चोड़ी बाग कही अपने कनाड़ा वाले उसमेते से जो सीरे सीरे भारती हैंता पार्टी के दोहरे पन को उजागर करती है लबब लुबाव यह था जैक्ष महुद्या की बड़े अच्छे एक लेखा कहका भी है सुषांत जी सुषांत सुप्रिय नाम है उनका उनकी एक छोटी सी कविता की चार पंक्तियां जो हमें आपके सामने पढ़ना चाहूँगा कि तुम भी अच्छे हम भी अच्छे तुम भी अच्छे दोनों अच्छे ढेचू ढेचू और जो भी हमसा राग अलापे वह भी अच्छा ढेचू ढेचू भारतियेंदापाटी यह कहना चाहते हैं, Всегда को हमारी तरह तुम भी तपर दोद्जिक दोट करें तुम भी वड़े अच्छे आख्यी हो तुम भी हिंदू हो तुम भी सही माहने में हिंदू हो तब forbidden भारत नीया पार्टी की सुठर से हो उडिआ जो चिट्टी लिखिये भारतियंता पार्टी ने ये पहला ऐसा वाक्या नहीं अधर्शम हो दिया जिसमें भारतियंता पार्टी ने अपने फर्जे फर्जी वाले को उजागर किया इसके पहले मैं आपको दिखाना चाहूंगा 500 साल से पुराने तक्रीबन 296 स्ट्रक्टिर्स को जिसमें दर्जनों मंदिर है एक शौपिंग कॉंप्लेक्स बना ले के लिए देश की अध्यात्मिक राजधानी बानारस के अंदर भारतियंता पार्टी ने दर्जनों मंदिर और तमाम पुराने दाजनों को तोड़ दी यह हिंदू बनते हैं यह हिंदू बनते हैं जबकि मंदिर तोड़ रहा है पनारस पहली घटा नहीं है देश्मोद्या पनारस के बाद अयध्या के अंदर भगवान राम जिनके अनन्न में भक्त थे भगवान शिव उन्हें के 176 टैंपल उन्होंने डिमॉलिश करती है भारतिया पार्टी ने आयो ज्या में मंदिय तोड़ा भारतिया पार्टी ने तीन सो वहां पर पहुने 200 यहां पर उसके बाद दिल्ली के अंदर भी भारतिया पार्टी तिरपन मंदिरों को तुड़ने की कोशिश करने में लगी हुई है जो सीधे सीधे भारतिया पार्ट उसमें भी भारतिय इंतर पार्टी का उतावला पन सामने हैं सुनने को त्यार नहीं है सुरुप भाई बोर में कहरे भाई उद्यपूर में जो घटना हुई हम सब उससे आहाथ है चाहे कोई भी समाज का विक्ति हो नफरत की परास कास्टा ऐसी नहीं हो सकती कि वो किसी की जान ले ले मज़े की बात देखिए कि उस मामले में भी जो आदमी पकड़ा गया वो भारतिय इंतर पार्टी का सदस्य है लश्करत तेवा के कनेक्शन के साथ जो आतंगवादी पकड़ा गया है जम्मू कश्मीर का भारतिय इंतर पार्टी का मीडिया सेल का जो सदस्य रहा है क्या हो रहा है देश के इंदर जहां कहीं भी जो देश का जो डिमोक्रिटिक तापरिक है वो अगर डिस्टॉर्ट हो रहा है जो देश का देश को मद्बूत बनाया रखने के लिए सम्परिक्ता की जो नीव है जो समाजी सद्भाव की निव है उसमें अगर कोई छेत कर रहा है तो उसीरी सीड़े भारतीय अंतापटी की लोग सामने निकल कि आ रहे हैं भारतीय अंतापटी की लोग ये काम कर रहे हैं तो देख्शमोदा मुझे लगता है कि इस विशेय ने पहले हम सब कहते थे लेकिन अब प्रमार के साथ ये स्थापित साबित हो रहा है कि भारती अंता पार्टी सिर्फ फर्जी हिंधुतों का फटा हुआ डोल बजाने वाली पार्टी है डेंचू डेंचू करने वाली पार्टी है और ऐसी स्थिति परिस्दिति में मुझे लगता है कि अब भार्तियंता पॉट् mg पास सामने आकर दिल्ली की जनता और देश की जनता से माफी मांगने के अलावा और अपना पुंद्दि के लावा और कोई दूसरा तीसरा नासा नहीं है भारतियंटर पार्टी को यह बताना पड़े की कि इस देश में जो एक्ता और खिंड़िता की बात कही जाती है जो आए पाटी के निताओं को से नफनत्क कि वो क्यूं देश के समाजिक सद्वाव के वात्तावन को बिगा नंब मने लगा हूँ उनकी पाटी के पदाधिकारी हूँ क्यूं कानून हाथ मिले कर देश का सपर्दाइक्षार खळब करने के लग Tu उनकी पार्टी के प्रोक्ताओं के उपर सुप्रीम कोड की तल्ख तिपड़ी आने के बाद अब स्पस्थ हो गया है कि अगर कोई एक पार्टी है जो नहीं चाहती है हिंदूों के हक में सोचती है जो हिंदूों का भला नहीं सोचती है और जो हिंदू मुसलमान किसी भी जाती समाज का भडानी सुस्ती है वो एक पार्टी है भारती अंता पार्टी के निदाओं को इस बावत अपना पस्पस करना चाहिए अपनी बात रखनी चाहिए मुझे लगता है कि हमारे विलान समा के वड़े एक इच्छे साथी है डॉक्टर अक्टर साथ बड़ा अच्छा हुआ उनका एक शेर है कि उन्हें तारीख मिल्लत भी हमेशा याद रखेगी और मैं कह रहा हूँ भारती अंता पार्टी के निदाओं के कनेक्शन्स और उनकी प्रिस्टबूमी पूरी निकल के आ रही है उस परिस्फिक्ष में कह रहा हूँ कि उन्हें तारीख मिल्लत भी हमेशा याद रखेगी जो अपनी कौम के जजबात का सौधा नहीं करते ये भारती अंता पार्टी के लोग हिंदू समाज का अपने आपको प्रनेता बताते हैं उन्हें आपको नेता बताते हैं उनको उनके हितों के रक्षिक पार्टी बताते हैं जबके असलमें यहीं उनकी उनका सत्य नास कर रहे हैं ये श्यर उनको एक्स्पोज करता है मैं सदन के सामने अपना निंदप्रस्ता उपढ़ना चाहूँगा भारते हैंदा पार्टी का असली चेहरा देश के सामें आया मौली सरकार ने दिश्टी सरकार को चिट्टी बेज़ कर का है कि हमें भगवान शिदान, प्रिकिष्टा अनुमान शिव भगवान, माता दुर्गा, साई बाबा समidhपन मंदिरों को तोड़ने के दार्टी समिटिक्या अनुमती चाहिए भारते हैंदा पार्टी के लोग जेश भर में धरम किनाप पर ड्रामा करते हैं जब इदिल्ली में तिल्पन मंदिरों को तोड़ने की योश्चना मणा रहे हैं या सदन इस बाद की दितागी तेने मादे जिए